हे गाइस, वेलकम टू अन्यों माई आई स्कीन कैप फ्रेंड्स, आज का वीडियो एक रिवीव वीडियो होने वाला है या हम इसको रिवीव नहीं कह सकते हैं एक्चिली मैंने ये सिर्फ एक अवैन्रेस के लिए बनाया है आज जो मैं आपके साथ वीडियो शेर कर रही हूँ उसमें हम बात करेंगे डाबर गुलावारी की जी हाँ, मेरी तरह आप लोगों में से जादा तर लोगों ने इसका कभी न कभी इस्तिमाल जरूर किया होगा और कुछ लोग रेगुलर इस्तिमाल कर रहे होंगे बचपन से अपने घर में इस्तिमाल होते देखते हैं तो हमारी एक साइकोलोजी बन जाती है कि हम इसको बचपन से इस्तिमाल कर रहे है हमने बड़ों को इस्तिमाल करते इसको देखा है तो ये फिर कहीं न कहीं इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तब मुझे लगा यार ये गुलाबारी तो है नहीं, मिन्स ये गुलाब जल तो है नहीं, आप एक तरह से एक पानी इस्तिमाल कर रहे हो, जिसमें कई तरह से कैमिकल मिले हुए हैं, गुलाब की सिर्फ एक फ्रेग्रेंस डाल दी है, और अब इसको गुलाब जल कहके, और ही बोलना चाहूंगी, अगर आप इसको इस्तिमाल कर रहे हैं, तो अभी अभी का अभी इसको स्टॉप कर दीजिए, मेरी स्किन एक्सेस सेंसिटिव है, जब मैं इसको एसे टोनर फेस पे अपलाई करती हूं, तो मुझे काफी ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी, मिन्स कभी कभी इचिंग होने लगती थी, या कई बच छोटी छोटी फुनसियां हो जाती थी, तो मुझे लगा ये साइद इस वज़े से हो रहा है, विकास मेरी स्किन एक्सेस सेंसिटिव है, लेकिन जब मैं इसको किसी मास्क में या पैक में इस्तिमाल करती हूं, तो मुझे को हो जाती है, फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, आपको पता भी होगा, ये एक ट्रांस्पेरेंट पैकेजिंग में आता है, और इसमें जो गुलाब जल बोल के इन्हों रखा हुआ है, पानी या जो भी आप बोल लीजिए, लिक्विड बोल लीजिए, ओके टाइप पैकेजि बताएं नहीं है, नॉमली एक प्योर रोज वाटर में रोज पीटल का इस्तिमाल होता है, कहीं भी एड नहीं है कि इन्होंने रोज पीटल का इस्तिमाल किया, सबसे पहले जो में इंग्रीडियन्ट है, एक्वा, एक्वा क्या है, नॉमल पानी है, मीन्स जैसे आप अपना फे Bakском नहाने का पानी इस्तिमाल करती है वह सी हैँ हम वही है और सेकेंड इंग्रीडिन है फ्रेग्रेंस रोज वाटर में तो अपनी खुद फ्रेग्रेश होती है उसमें अलग से फ्रेग्रेंस एड़ करने की जलूरत नहीं पड़ती है sodium benzoate नाम का कोई chemical है फिर rose oil है और rose oil कितना है इन्होंने इसकी quantity नहीं बताई है means transparency इन्होंने नहीं रखी है और कई सारे chemical हैं जो मैं आपको screen पे दे रही हूँ आप check out कर सकते हैं हाँ side में ये जुरूर लिख दिया है कि paraben free जैसे paraben आप इस्तिमाल नहीं करते हो तो बस आप कुछ भी इस्तिमाल कर सकते हो आपकी skin clay safe है इसको इस्तिमाल करने की एक बड़ी वज़े ये भी है क्योंकि एक बहुत affordable price में मिल जाता है इसलिए हम आसानी से purchase कर सकते हैं बाकि market में जो एकदम pure rose water आपको मिलेंगे वो काफी जादे expensive है हम सब उसको आसानी से afford नहीं कर सकते लेकिन अगर आप फिर भी एक pure rose water की तरफ जाना चाहते हैं और चाहते हैं कि affordable भी हो तो आप पतंजली का rose water इस्तिमाल कर सकते हाला कि उसको भी एकदम pure rose water नहीं कह सकते हैं बट इसके comparison में वो काफी सही है आप उसका इस्तिमाल कर सकते हैं बट अगर अच्छे ब्रांट की तरफ अच्छे rose water की तरफ जाना चाहते हैं तो मैं आपको prefer करूँगी कि आप TNW का इस्तिमाल करें जो मैं purchase कर सकते हैं लेकिन अगर आप घर पे बना के इस्तिमाल कर सकते हैं तो बहुत ही बैतर है बिकाज उसमें कोई पैसा भी बहुत जादा नहीं लगना है और आपको purity भी पूरी मिल जाती है तो friends उमीद करती हूँ ये वीडियो आपको काफी जादा helpful लगा होगा तो प्लीज एक लाइक जरूर दे दीजिएगा और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे साथी बैल आइकन को भी कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अप्टेट मिलते रहें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना बहुत ख्याल रखें थैंक्स पर वाचिंग बाबाई